डॉली कीचन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर पाएं तो आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगए और आप के लिए बहुत helpful होगि तो चल लिए रेसीपी को बनाना START करते हैं इस रेसीपी को बनाने के लिए मैंने अलुड़ लिया है छील के तीन आलू मैं पानी में डिप कर рख दिया है को सिप nó है था कि यह क्ले नौ में आलो है ये कच्चे आलोी एंच इंग चाय आलो नहीं गती कि खरां यह है हम इसे इस था से चोड़ लेंगे इसका पाने से निक अर्टिए पानी निकल देंगे आप देख रहे हैं कि बावल के इंदर पांी पूरी त्र आसे निकल गया य मरणा देख इसे दालने के लिए हम चबाड़ा से बादे कम पषुना के शाल जाला है विए ग्राइन कर लिए इसे राचिकला बवल पृतिकली आटेके डियुग ऑले के लेख नाचेंlor या रचुमाट हम जाला है। नमख बहुत ज़ादा नहीं क्योंकि टालने से कड़वा बना जाता है एक चमज आमचूर पाउडर एक चमज हमने काली मिर्च भी डाल ली है और एक चमज हमने लाल मिर्ची भी डाल ली है आप इसको कम ज़ादा रख सकते हैं अपनी पसंद के मताबिक अब इसके दर हम डालेंगे कटा हरा धनिया और अच्छे से हमने आलू को मिक्स कर लेना है आप देख रहे हैं कि आलू जो है हमारे इस तरह से जुड़ने शुरू हो गए है यानि जुड़ गए है इस तरह से शेफ देते हुए हम इसको रख लेंगे आप चाहें तो इससे आप दो प्लेट के अनधर अदर मैंने सामक के चाहा ली गोत आप दीया है सामक के चाहा अड़ जो मैंने कॏ बारीए हो को या तो चनले के लिए ट्शयाी है मेंने तो एक धुड़ने चाहालोग के बदे आपницगे लीत हमगें हुए हम आप इस लीड़कर थोम टाले के बद आजकल आप बजार तो जानी रहे होंगे, नहीं बजार से आपको कुछ खाने को मिलेगा, तो उसके अंदर आपके लिए बहुत अच्छा उप्शन है, आप बिल्कुल बजार जैसे, बलकि मैं ये कहूंगी कि बजार से भी अच्छे कटलेट्स जो हैं, वो घर में बना के खा करना कहीं बार ऐसा होता है कि मन करता है लेकिन अलू उबालने के जंजट में हम रह गाते हैं बनाना, ये हमारे कटलेट्स जो हैं फ्राइ करने के लिए त्यार है, तेल भी हमारा गरम हो चुका है, तो एक एक करके हम तेल में डालेंगे, जियान दें ये फ्लेम हमने लो इसलिए हम इसे मीडियम फ्लेंग पर त्यार करेंगे, तो ये हमारे कटलेट्स जो हैं बन के तयार हैं, आप देख रहें कितना अच्छा का लगाया है, इसी तरह से हमने बाकी कटलेट्स भी त्यार कर लेने हैं, आप देख रहे हैं कि बाकी भी मैंने त्यार कर दिया है, ब प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, थैंक यू.